अब देखिए ऐसा नहीं कि टू डिजिट्स वाला आपने सीख लिया बस वही टू, थ्री डिजिट्स का भी नंबर है। मान लो 105 का स्क्वायर करना है, तो 105 का स्क्वायर का मतलब होता है कि 105 इंटू 105, ये करना होता है आपको, 105 इंटू 105। अब अगर आप देखो तो सबसे पहला स्टेप है कि अच्छा 5 पे खत्म हुआ है, 25 तो लिखना हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, लिखेंगे, लिख दिया 25 लिख दिया। अब जो बचा है, बचा है कौन? 10। 10 का बड़ा भाई, इसका बिग ब्रदर, ठीक है, कौन होगा? 11। 10 का बड़ा भाई ढूंढना है, 10 का बड़ा भाई ढूंढना है, कौन हो गया? 11। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और वही यहां पे आएगा। तो 11 into 10, 110, this is your answer. बस, ठीक है, मुझे लगता नहीं कि कोई भी दिक्कत होनी चाहिए, ठीक है जी। अब अगर मान लो कि ऐसा होता कि 115, ठीक है, तो 115 है, इसका स्क्वायर करना है, तो अब क्या करेंगे, 115 इंटू 115 होना चाहिए, ठीक है जी। 5 पे खत्म हो रहा है, 25 तो लिखना ही लिखना है। अब बचा कौन? 11 का बड़ा भाई 12। 11 का बड़ा भाई क्या हो गया? 12। अब 12 को 11 से मल्टीप्लाई करना है। अब आपने 11 से मल्टीप्लाई करना तो सीखा हुआ है ही, 1 2 को अलग कर दीजिए। देखो 1 2 को हमने ऐसा अलग कर दिया और 2 प्लस 1 को ऐड कर दिया। समझ आई बात? समझ आई बात? कैसे लिख रहे हैं, क्यों लिख रहे हैं, इसमें तो कोई दिक्कत होना नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये आ गया हमारा स्क्वायर, किसका? 115 का स्क्वायर। तो इसी तरह से अगर मान लो कि 205 का स्क्वायर लिखना हो, आप क्या लिख देंगे? 25 तो पहले लिख दिया क्योंकि 5 से खत्म हो रहा था, वो एंडिंग 5 पे था। 20 को ढूंढिए, 20 का बड़ा भाई 21, 21 का, 20 का बड़ा भाई 21। अब ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 21 इंटू 2 42, एक जीरो सेट हो गया, बस। अब देखिए जैसे मान लो 305 का स्क्वायर करना है तो 5 के बदले 25 लिख दिया। अब 30 का बड़ा भाई कौन है? 31 है। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 3, 3 into 3 9 0, so 93025 is the answer, that's all, ठीक है। तो मेरे ख्याल से बातें समझ आ रही है। तो 5 वाले की कहानी समाप्त कर लिया हमने। अब इससे मिलता जुलता एक बहुत मजेदार पॉइंट निकल के आएगा जिसको अगले लेक्चर में देखेंगे हम लोग कि भी दो डिजिट्स को मल्टीप्लाई करना है, दो टू डिजिट्स के दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है और कुछ स्पेशल कैरेक्टर है तो क्या करेंगे, देखिए।